Hello students, how are you? I think you all are fine and safe. Okay, today we are going to study about your new poem, The Voice of the Rain, from your Hornbill Poetry section, which is written by Walt Whitman. Walt Whitman की लिखी हुई बहुत ही सुंदर कविता The Voice of the Rain. बहुत सारी क्रिएशंस लिखी हैं वॉल्ट विटमैन ने, नेचर से रिलेटेड, सोसाइटी से रिलेटेड और भी बहुत सारी पोएम लिखी हैं। उनमें से एक क्रिएशन है the voice of the rain, बहुत ही सुंदर कविता है। तो इसमें एक इमेजिनेशन डिस्क्रिप्शन दिया गया है। वो डिस्क्रिप्शन क्या है? This is a beautiful poem written by Walt Whitman. In this poem, the poet gives an imaginative description of his encounter with the rain. Encounter एक मुठभेड़ हो जाती है, मिलता है वो किससे? रेन से। रेन हो जाती है तो वो एक इमेजिनेटिव यानी काल्पनिक, नॉट रियल। इमेजिनेटिव होते फैंटेसी, मतलब एक काल्पनिक कल्पना में। डिस्क्रिप्शन विवरण देता है। क्या देता है कि वो रेन से पूछता है। क्या पूछता है? जैसे ही रेन फॉलिंग करती है, the rain was falling in a soft shower, soft बिल्कुल मतलब हल्की हल्की बौछारें शुरू होती हैं, तो उस पर क्या कहता है? The poet ask the shower who that is. अब पोइट उससे पूछता है, उस शोर से, उस रेन बरसात के फव्वारे से पूछता है, हू दैट इज, कि आप कौन हो, कौन हो आप। तो मतलब इस पर वो एक अपनी कल्पना लेता है कि जैसे ही वो उसको मिलता है तो उससे पूछता है, तो ऐसे कभी होता नहीं, लेकिन वो मन में विचार करता कि मैं पूछ लेता हूँ। द शोर रिप्लाइज, अब इसके ऊपर मतलब इसके आंसर में द शोर जो बौछारें हैं वो रिप्लाइज करती है in the voice of the rain, बरसात की आवाज़ में। बरसात की जो फुआरा था, जो शोर था नीचे डाउनफॉल कर रहा है, तो उस पर वो जो एक बरसात की आवाज़ में बोलता है, वो क्या कहता है? The shower calls itself the poem of the earth. वो कहता है कि मैं तो पृथ्वी की कविता हूँ। इसका मतलब देखो, वो कविता इसलिए कहता है कि जिस तरीके से कविता जो है वो पोइट की हार्ट से निकलती है, यानी कविता कवि के दिल से निकलती है और उस दिल से बहुत सारी कल्पनाएँ होती हैं जो कविता के रूप में बाहर निकलती हैं। इसी तरीके से पृथ्वी पर जो है बरसात होती है, जैसे उसका उद्गम स्थान वही होता है, वहाँ नीचे से एवेपोरेशन होती है, एवेपोरेट होके ऊपर जाती है, कंडेंसेशन होके नीचे आती है। तो इसी तरीके से वो उसको कहती है कि मैं तो पृथ्वी की कविता हूँ। It says is keep rising forever out of the land and the bottomless seas. अब वो कहती है वो लगातार उठती रहती है हमेशा के लिए, हमेशा उठती रहती कहाँ से? पृथ्वी से, पृथ्वी के मतलब अंदर से उठती है, यानी वो एवेपोरेट होती है। एंड बॉटमलेस सीज, और पृथ्वी पर जितने भी सागर हैं उनसे वो एवेपोरेट होती है, वहाँ से उठती है, ऊपर ऊपर राइज करती है। It rises unseen towards heaven. Heaven यहाँ पर हम स्काई की तरफ हम कह सकते हैं। तो वो कहाँ जाती है? हेवन, हेवन का मतलब स्काई, तो वो स्काई की तरफ यानी आकाश की तरफ एवेपोरेट हो जाती है, ऊपर चली जाती है। फिर Then it takes a vague form. Vague होता है अनक्लियर, अस्पष्ट, मतलब जिसको कहा नहीं जा सकता, जिसको देखा नहीं जा सकता, अनसीन, इनविजिबल भी कह सकते हैं। तो वो फिर क्या करती है, अब वो एवेपोरेट हो जाती है और फिर मतलब अनक्लियर हो जाती है, अब दिखाई नहीं देती है। It changes only its shape, सिर्फ वो अपनी शेप को चेंज कर लेती है। अब एवेपोरेशन हमें दिखाई नहीं देता है, वो पृथ्वी से उठी, कब उठी दिखाई नहीं दिया। अब वो इसमें कभी थोड़ा सा इसको ये कहती है कि ये देखो अपनी शेप चेंज करती रहती है, तो ये अपनी शेप चेंज कर लेती है। इन इट्स एजेंस, ये अपने सार में, मतलब इसके अंदर सोल, एजेंस होता है सोल जैसे हम कह सकते हैं आत्मा में। इट रिमेन्स द सेम, ये अंत वही चेंज, मतलब चीज़ तो वही रहती है ना, एच टू ओ तो वही रहता है, वो सिर्फ शेप चेंज करता है। तो वो कहता है कि सोल में, सार में तो वही रहती है, वही चीज़ रहती है, यानी वो अपना सिर्फ शेप चेंज कर लेती है, उसका जो अंदर का जो सोल होती है, एजेंस होता है, सार होता है, वो वही होता है। देन इट कम्स डाउन, फिर ये नीचे आ जाती है, and bathes everything on this earth, और बेथ्स का मतलब नहला देती है, ये ये धुला धो देती है हर चीज़ को। कौन सी, जब पृथ्वी पर नीचे गिरती है, ये देखो पृथ्वी से निकलती है और मतलब शेप चेंज करके ऊपर चली जाती है। जब ये नीचे कंडेंसेशन होके आती है तो हर चीज़ को धो देती है, यानी बरसात के रूप में हर चीज़ को नहला देती है। और उस नहलाने से हर चीज़ क्या धुली धुली सी साफ साफ सी दिखाई देती है। It gives back life to the earth which is its birth place. फिर ये क्या करती है, अभी इसका मतलब यहाँ पर देखो एक लाइन में एक AXPLANATION किया है, इट गिव्स कम डाउन, फिर नीचे sorry, it gives back to back life to the earth, फिर ये क्या कर देती है, अर्थ को फिर से वही जीवन दान दे देती है। कब, जब ये पृथ्वी पर नीचे आ जाती है, और वे पृथ्वी क्या है, which is its birth place, जो इसका उद्गम स्थान है, जहाँ से ये निकलती है। यहीं से तो निकलना शुरू किया इसे बॉटमलेस सी से, पॉन्ड से, या पृथ्वी के नमी वाले क्षेत्रों से जैसे ये ऊपर उठती है तो ये वहीं पर नीचे आ गिरती है, मतलब अपने अपनी सोल में, अपनी आत्मा में फिर से आज आ जा मिलती है जहाँ से ये उठना शुरू हुआ इसने। Without it the seeds with would have remained mere seeds. अभी इन्होंने देखा यहाँ पर बोला कि विदाउट इट, बरसात के बिना तो जो सीड्स हैं, जो ज़मीन में बीज पड़े हुए हैं, वुड हैव रिमेन्ड, वो वैसे ही रहेंगे, मेयर सीड्स, बीज के बीज, यानी उनमें से स्प्रॉटिंग नहीं होगी, उनमें से जीवन नहीं निकलेगा, वो बॉर्न नहीं होंगे, वो ऐसे ही रहेंगे। They would have remained unborn, वे बिना स्प्रॉट किए, यानी बीज के बीज रहेंगे, यानी बरसात जो है उनका भी उद्गम स्थान, यानी उनको भी नवजीवन देने के लिए नवजीवन देती है, उनको भी जीवन दान देती है। The rain says that it purify the earth and makes it beautiful over the over over and over again. ये बार बार देखो, It purify the earth, ये पृथ्वी को प्योरीफाई करती है बरसात जो है, ये इसको सुंदर बनाती है, इसको निखारती है और फिर इसको बहुत सुंदर बनाती है, क्योंकि इसी से पेड़ पौधे बहुत ही सुंदर हो जाते हैं और मतलब इनका जो है नवजीवन हो जाता है। और ये इसको बार बार ऐसे करती रहती है, मतलब बरसात जो है बार बार आती रहती है और पृथ्वी को सुंदर बनाती है। The poet compares the rain to a song. अब देखो पोइट जो है बरसात को एक सॉन्ग से कंपेयर करता है, उसकी तुलना सॉन्ग से करता है। जिस तरह से एक सॉन्ग जो है कहाँ से उठता है, एक कवि के दिल से निकलता है। जैसे कवि के दिल से, कवि के दिल में भावनाएँ आती हैं, इमेजिनेशन आती है, तो वह कविता के रूप में उसको उड़ेल देता है। तो इसी तरीके से पृथ्वी के अंदर से जो है ये रेन निकलती है, पृथ्वी इसका मतलब बर्थ प्लेस है। और कोई जो कविता है वो पोइट का हार्ट जो है वो उसका बर्थ प्लेस है। तो poet showers its strain on the earth, और जो पोइट है उसको उड़ेल देता है, यानी इसको शोर की तरफ बौछार कर देता है एक स्ट्रेन के रूप में ऑन द अर्थ, यानी पृथ्वी पर। पृथ्वी पर जैसे वो गीतों के रूप में बहुत सारी कविताएँ, गीत, सॉन्ग्स वगैरह दे देता है अपनी क्रिएशन के रूप में। लेकिन वो ये मैटर नहीं करता है क्या, it doesn't matter to him, उसके लिए कोई मायने नहीं रखता whether anyone pays heed to it or not, कि उसकी कविता को कोई पढ़े लिखे सुने या ना सुने, उसने कविता देनी है तो देनी है, इसने कविता लिखनी है, सॉन्ग गाने हैं तो गाने, कोई सुने ना सुने उसके ऊपर कोई उसका फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसी तरीके से बरसात होती रहती है और कोई उस बरसात की कीमत समझे ना समझे, उस बरसात को कोई मतलब नहीं है। इसी तरीके से कवि भी अपने आप को उसी के साथ कंपेयर कर देता है। After the poet has sung his song, और मतलब जैसे ही पोइट अपनी कविता या गीत को ख़त्म कर देता है, गाता है, तो कोई सुने ना सुने उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। It settles back into the heart, और उसके ये फिर से उसके उसके ही दिल में, इस हार्ट मतलब उसके ही दिल में वापस चली जाती है। वो दिल से गाता है और फिर उसके दिल में ही वही सार, जो कविता का सार है, सॉन्ग है, वो वापस ऐसे ही उसके दिल में चले जाता है, जैसे पृथ्वी पर आकर बूंदें पृथ्वी का ही हिस्सा बन जाती हैं। Which is not which is its birth place and keeps the poet's heart pure and beautiful. और ये भी जो मतलब पोइट के हार्ट को प्योर और ब्यूटीफुल रखती है, जिस तरह से जो कविता है वो प्योर करती है पोइट के हार्ट को और सुंदर बनाती है। इसी तरीके से बरसात जो है पृथ्वी को बहुत ही सुंदर बनाती है और इसको जीवन दान देती है। Okay students, I think you understand this explanation of the poem. Thank you.